हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जो कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं engineering drawing second year paper, जो कि फ्रेंड्स मैं आप लोगों को सेकेंड ईयर के एग्जाम पेपर के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। जो कि फ्रेंड्स आप लोगों का जो क्वेश्चन आते हैं electrician और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, उसमें आप लोगों का जो क्वेश्चन सिंबल से आते हैं engineering drawing में, वो आप लोग अगर इस वीडियो में कंप्लीट देख लेते हैं तो आपको सिंबल का डाउट खत्म हो जाएगा और आप लोग अपने एग्जाम में फटाक से बना देंगे। तो फ्रेंड्स आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं दिया गया है convention used for electrical and electronic element, जो कि फ्रेंड्स आप लोगों का इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक में जो आपका एलिमेंट यूज होते हैं वही आपका यहाँ पे सिंबल के बारे में आप लोगों को बताना है। तो आपका यहाँ पर सीरियल नंबर दिया गया है, पार्टिकुलर्स दिया गया और सिंबल्स दिया गया है। तो आपका पहला में दिया गया है डीसी करंट, यानी डीसी आप लोगों का डायरेक्ट करंट जो होता है उसका सिंबल आप लोगों का इस प्रकार बनेगा, जो कि एक सीधी में चलती है। और आपका दूसरा है एसी, जिसे आप लोग अल्टरनेटिव करंट प्रत्यावर्ती धारा बोलते हैं, वो आप लोगों का इस प्रकार का बनेगा। और आपका तीसरा दिया गया है पॉजिटिव, जिसे आप लोग धनायन प्लस जो आप लोग बोलते हैं उसका सिंबल आप लोगों का इस प्रकार बनेगा। और आपका चौथा में दिया गया है निगेटिव, जिसे आप लोग ऋणायन ऋण माइनस बोलते हैं, वो आप लोगों का इस प्रकार का बनेगा सिंबल। और आपका पांचवा में दिया गया है सिंगल फेज एसी पचास हर्ट्ज, तो इसका सिंबल आप लोगों का कुछ इस प्रकार का बनेगा, जिसे आपका फाई जो है वो फेज को दर्शाता है और हर्ट्ज कंपन को। और आपका छठवां में दिया गया है थ्री फेज एसी पचास हर्ट्ज, तो आपको थ्री फेज एसी पचास हर्ट्ज का बनाना है, तो आपका सेम सिंगल फेज एसी पचास हर्ट्ज की तरह ही बनेगा, लेकिन आपको जो यहाँ पर दिया गया यहाँ पर थ्री फेज में दर्शाना, तो आपका इस प्रकार रहेगा। और आपका यहाँ पर दिया गया सातवां में एसी और डीसी। पहले फ्रेंड्स आप लोगों ने एसी को अलग और डीसी को अलग बनाया, अब आप लोगों को दोनों साथ में मिलाकर बनाना है, तो आप लोगों का सिंबल जो है कुछ इस प्रकार का बनेगा। और फ्रेंड्स आप लोग का जो आठवां है वो आपका थ्री फेज लाइन बनाना है, तो आपका सिंबल जो है थ्री फेज लाइन का इस प्रकार बनेगा L one L two L three के रूप में। और आपका नौवां जो है वो न्यूट्रल लाइन का दिया गया है, तो आपका न्यूट्रल लाइन का जो सिंबल होगा वो इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पर दिया गया है दसवां में अर्थ, जिसे आप लोग अर्थिंग बोलते हैं और आप लोग इसे अपने घरों में लगाते हैं, तो इसका जो अर्थ है वो इसका सिंबल इस प्रकार का बनेगा। और आपका ग्यारहवां में देख पाए दिया गया जिसे आप लोग सेल बोलते हैं, जो आपके घड़ी छोटे खिलौने में आप लोगों का लगता है उसी को सेल बोलते हैं, तो इसका सिंबल जो होगा सेल का इस प्रकार का बनेगा। और आपका बारहवां में दिया गया है बैटरी। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का इस टाइम जो है बैटरी का बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, तो इसका सिंबल जो होगा बैटरी का कुछ इस प्रकार बनेगा। और फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं दिया गया तेरहवें में Single pole switch throw switch, जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों का single pole single throw switch आपको बनाना है, जिसे आप लोग आम भाषा में स्विच भी बोल सकते हैं, तो आपका इसका सिंबल कुछ इस प्रकार का बनेगा। और फ्रेंड्स आपका चौदह दिया गया है पुश बटन स्विच, तो आपका पुश बटन का स्विच का सिंबल इस प्रकार का बनेगा। और आपका पंद्रह का जो है एनर्जी मीटर का, जिसे आप लोग के डब्ल्यू एच वाट मीटर भी बोलते हैं, तो आपका इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पे सोलहवें में दिया गया है अल्टरनेटर, तो अल्टरनेटर का सिंबल इस प्रकार का बनेगा। और आपका सत्रहवें में दिया गया है जनरेटर, जो आपका जनरेटर का सिंबल कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पर दिया गया डीसी मोटर, तो डीसी मोटर का सिंबल कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पे दिया गया उन्नीस में, जो कि आप लोगों का एसी मोटर सिंगल फेज, आप लोगों को सिंगल फेज एसी मोटर बनाना है, तो आपका सिंबल जो है इस प्रकार का बनेगा एसी मोटर सिंगल फेज का। और आपका बीसवें में दिया गया है three phase squirrel cage motor, तो आपका स्क्वायरल केज जो मोटर है आप लोगों का थ्री फेज का कुछ इस प्रकार का बनेगा सिंबल इसका। और आपका इक्कीसवें में दिया गया है three phase slip ring motor, तो आप लोगों का three phase slip ring motor आप लोगों का इस प्रकार का बनेगा। और आपका बाईस में दिया गया है कैपेसिटर फिक्स्ड वेरिएबल, आप लोगों का जो कैपेसिटर होता है दो प्रकार का होता है, पहला फिक्स्ड और दूसरा वेरिएबल। तो आपका जो कैपेसिटर फिक्स है वो आपका ये है, और आपका वेरिएबल जो है कैपेसिटर वेरिएबल, तो इसका सिंबल आप लोगों का ये है, तो आप लोगों का ये सिंबल जो है इसे आप लोग बना लीजिएगा। और आपका तेईसवें में दिया गया है इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर, तो आपका इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर जो सिंबल होगा इस प्रकार का बनेगा। और आपका जो चौबीस में दिया गया है two way switch, two way switch आप लोगों का कुछ इस प्रकार का बनेगा। अब आपका पच्चीसवें में दिया गया है डी पी डी टी, यानी फ्रेंड्स आप लोगों का डबल पोल डबल स्विच आप लोगों को यहाँ पे बनाना है, तो आप लोगों का जो सिंबल होगा इस प्रकार का बनेगा। अब आपका छब्बीस में दिया गया है फ्यूज ऑर्डिनरी कार्ट्रिज, जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों का जो फ्यूज होता है वो आप लोगों का ऑर्डिनरी होता है और एक कार्ट्रिज होता है, तो आप लोगों का कार्ट्रिज वाला जो होगा फ्यूज का सिंबल वो इस ये है, और आप लोगों का जो ऑर्डिनरी है वो ये है आप लोगों का, यानी फ्यूज का सिंबल आप लोगों का ये है, इससे आप लोग बना लीजिएगा। और आपका सत्ताईस में दिया गया है लिंक, तो आपका लिंक का सिंबल ये है। और आपका अट्ठाईसवें में दिया गया है socket two pin three pin, आप लोगों को सॉकेट बनाना है टू पिन और थ्री पिन, तो आपका टू पिन वाला ये है और ये थ्री पिन वाला ये है, जो कि इसमें अर्थ का दिया गया है सिंबल और इसमें अर्थ का नहीं दिया गया है। और आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो उनतीस में, जो कि ceiling rose two pin three pin, आप लोगों को सीलिंग रोज ही बनाना है, जो कि ये आप लोग जब पंखे उंखे लगाते हैं तो ऊपर छत में लगाने के लिए इसका काम किया जाता है, और अदर आपके दीवार में भी इसे लगाया जाता है। तो आपका यहाँ पर टू पिन का सीलिंग सीलिंग रोज दिया गया है और आपका थ्री पिन का सीलिंग रोज दिया गया है, आप लोग इसे बना लीजिएगा। और आपका यहाँ पे तीस में दिया गया है ओवर हेड लाइन, जो कि आप लोगों का ओवर हेड लाइन ये है आपका, इसका सिंबल आप लोग इसे बना लीजिएगा। और आपका इकतीस में दिया गया एरियल, जिसे आप लोग एंटीना बोलते हैं, और आपका यही एरियल का यहाँ पर सिंबल दिया गया है।
अब आपका बत्तीस में दिया गया है वोल्ट मीटर, जो कि आप लोगों का वोल्ट मीटर का जो सिंबल है कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका तैंतीस में दिया गया है ए मीटर, आप लोगों का अ मीटर का सिंबल इस प्रकार का बनेगा। और आपका चौंतीस में दिया गया है ओम मीटर, आपका ओम मीटर का सिंबल इस प्रकार का बनेगा। अब आपका पैंतीस में दिया गया है वाट मीटर, वाट मीटर का सिंबल कुछ इस प्रकार का बनेगा, जो कि आपका छत्तीस में दिया गया है लैंप, जिसे आप लोग बल्ब बोलते हैं, वो आपका लैंप का सिंबल कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पे सैंतीस फ़ैन रेगुलेटर, जिसे आप लोग फ़ैन को ऑन ऑफ करते हैं, उसकी स्पीड को बढ़ाते हैं, तो आपको इसमें एक रेगुलेटर लगता है, तो वही इसका सिंबल यहाँ पर रेगुलेटर का दिया गया है। अब आपका अड़तीस में दिया गया इलेक्ट्रोमैग्नेट, आपका इलेक्ट्रोमैग्नेट का यहाँ पर सिंबल दिया गया है। और आपका यहाँ पर उनतालीस में दिया गया रिले, जिसे आप लोग रिले बोलते हैं, वो आपका रिले का सिंबल यहाँ पर दिया गया है। और आपका चालीस में दिया गया है इलेक्ट्रिक बेल, आपका यहाँ पे इलेक्ट्रिक बेल का सिंबल कुछ इस प्रकार का दिया गया है, आप लोग इसे बना लीजिएगा। और आपका यहाँ पर इकतालीस में दिया गया है बजर, आपको बजर का सिंबल कुछ इस प्रकार का मिल जाएगा। और आपका बयालीस में दिया गया है कंटेंट्स एन ओ एन सी, यानी नॉर्मली ओपन नॉर्मली क्लोज आपका यहाँ पर दिया गया सिंबल कुछ इस प्रकार का, आप लोग इसे बना लीजिएगा। और आपका तिरालीस में दिया गया है थ्री फेज कॉन्टेक्टर, आप लोगों का यहाँ पर दिया गया थ्री फेज कॉन्टेक्टर का सिंबल, आप लोग इसे बना लीजिएगा। और आपका यहाँ पर चौवालीस में दिया गया है कनेक्शन स्टार डेल्टा, आप लोगों का दो कनेक्शन किया था, पहला स्टार में और दूसरा डेल्टा में, तो आप लोगों का सिंबल जो है वो इस प्रकार रहेगा, आप लोग इसे बना लीजिएगा। और फ्रेंड्स आपका यहाँ पर पैंतालीस में दिया गया है चोक, आपका फ्रेंड जब ट्यूबलाइट आप लोग लगाते हैं उसमें आप लोगों को चोक भी लगाना पड़ता है, तो आपका चोक का जो सिंबल है आप लोगों का इस प्रकार का बनेगा। और फ्रेंड्स आपका यहाँ पे छियालीस में दिया गया है ट्रांसफार्मर, आप लोगों का जो ट्रांसफार्मर का सिंबल होगा वो कुछ इस प्रकार का आप लोगों का रहेगा, आप लोग इसे बना लीजिएगा। और आपका यहाँ पर सैंतालीस में दिया गया है कार्बन माइक्रोफोन, आपका कार्बन माइक्रोफोन का जो सिंबल है कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पर अड़तालीस में लाउड स्पीकर दिया गया है, तो लाउड स्पीकर जो सिंबल है आप लोगों का कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पे उनचास में दिया गया है रजिस्टर फिक्स्ड, यानी जिसे आप लोग रेजिस्टेंस बोलते हैं, वो आप लोगों का कुछ इस प्रकार का बनेगा फिक्स वाला। और आप लोगों का जो पचास है रजिस्टर वेरिएबल आप लोगों का दिया गया है, जो कि रजिस्टर वेरिएबल आप लोगों का कुछ इस प्रकार का बनेगा। अब आपका इक्यावन में दिया गया है रेक्टिफायर, जिसे आप लोग डायोड बोलते हैं, तो आपका डायोड का सिंबल इस प्रकार का बनेगा। और बावन में दिया गया है ट्रिमर पैडर, आप लोगों का कुछ इस प्रकार का बनेगा इसका सिंबल। और आपका तिरपन में दिया गया है गैंग्ड कैपेसिटर, आपका कुछ इस प्रकार का बनेगा। इसके बाद आपका यहाँ पर दिया गया है चौवन में main transformer with multiple secondary wiring, आपका यहाँ पर इसका सिंबल कुछ इस प्रकार का बन जाएगा, आप लोग इसे बना लीजिएगा। अब आपका यहाँ पर छप्पन में दिया गया है ऑटो ट्रांसफार्मर, जो कि कुछ आप लोगों का इस प्रकार का बनेगा ऑटो ट्रांसफ़र और ट्रांसफार्मर। और फ्रेंड्स आपका ये जो ऑटो ट्रांसफार्मर ये आप लोगों का एग्जाम में पूछता है ज़्यादा से ज़्यादा। और फ्रेंड्स आपका यहाँ पर छप्पन में दिया गया है silicon bilateral switch S B S, आपका कुछ इस प्रकार का सिंबल इसका बनेगा। और फ्रेंड्स आपका संतावन में दिया गया है एस सी आर आपका कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पे अंठावन में दिया गया है यू जे टी आप लोगों का कुछ इस प्रकार का बनेगा। और उनसठ में दिया गया है F E T N channel आपका कुछ इस प्रकार सिंबल बनेगा। और फ्रेंड्स आपका यहाँ पे साठ में दिया गया है F E T P channel आपका कुछ इस प्रकार का सिंबल बनेगा। और इकसठ में दिया गया है T R A I C track आपका कुछ सिंबल जो है ट्रैक का वो आपका इस प्रकार का बनेगा। और आपका बासठ में दिया गया है डी आई ए सी आप लोगों का इसका सिंबल कुछ इस प्रकार का बनेगा। और फ्रेंड्स आपका तिरसठ में जो है एन पी एन ट्रांजिस्टर का आपको बनाना है तो इसका सिंबल कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका चौंसठ में दिया गया पी एन पी ट्रांजिस्टर आप लोगों का कुछ इस प्रकार का बनेगा। और आपका पैंसठ में दिया गया है नॉट गेट, आप लोगों का नॉट गेट इस प्रकार का बनेगा। और छियासठ में दिया गया आर गेट, आर गेट का जो है सिंबल इस प्रकार का बनेगा। और आपका यहाँ पे नार गेट दिया गया है जो कि आपका इसका सिंबल इस प्रकार का रहेगा। और आपका यहाँ पर दिया गया जो कि फ्रेंड्स आप लोगों को जो सिंबल्स है इतना ही आज के लिए फ्रेंड्स। और आपको नेक्स्ट वीडियो में इससे और ज़्यादा मैं आप लोगों को बताऊंगा और क्वेश्चन भी आप लोगों को पुटअप करवाऊंगा, जिससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो आप लोग इसे एक लाइक कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे रेड कलर का बटन दिया सब्सक्राइब वाला, आप लोग दबा लेना, घंटी वाला आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है।